मैं भारत को भ्रती अता की मान्निता के आधार पर उसे खळा करना चाहता हूं उस काम में लगाँ दात साफ करने के लिए दातुन करो दातुन नीम की दातुन, बबूल की दातुन, पाकड की दातुन, करंज की दातुन, अमरूद की भी दातुन होती है आम की भी दातुन होती है, बबूल की दातुन, बारे तरे के पेड़ हैं उनकी दातुन करो tax free, cost free side effect कुछ नहीं है expiry date कुछ नहीं है फोगट में मिलती है कि नहीं है एक एक दातुन तोड़ लो और दातुन तोड़ के 7 दिन तक चलाओ उसको मैं तो एक दातुन 7 दिन कर लेता हूं कैसे? दातुन किया चबाया, आगे का हिस्सा काट दिया, फिर पानी में डाल के रखा, दूसरे दिन फिर कर लिया, ऐसे साथ दिन चलती है, एक बार क्या हुआ, एक IIT का लड़का मुझे पूछता है, बहुत इंटेलिजन्ट होते हैं, IIT वाले में भाशन दे रहा था, क्या अनलों का, क्या मूर देता हूँ, तू साल पर एकी ब्रश को रखड़ता रहते हैं, बंद करो ये ब्रश, और ये ब्रश की मुश्किल पता है क्या है, टूद्ब्रश होता है ना, प्लास्टिक के उसमें ब्रसल्स होते हैं, उनको जब हम रखड़ते हैं तो मसूडों पर उसका घरशन होता है, म दूसरी समस्या क्या है, कभी भी आप देखना टूद्ब्रश होता है ना, उसमें जहां ब्रसल्स लगे रहते हैं ना, वहाँ पीला पीला सफिद सफिद कच्रा जमा हो जाता है, उस पे हजारों वाइरस आकर जिंदा बैठते हैं, और रोज आप अपने मुह में डाल के क्य खतरनाक काम कर रहे हो, बंद करो, अच्छा नहीं है यह, और एक बात बता हूँ, यह जो टूथ पेस्ट है ना, टूथ पेस्ट जिसको आप घिसते हो, इसमें जहाग बहुत बनता है, मालू मैं, जहाग तो वाशिंग पाउडर में भी बनता है, कभी-कभी मैं लोगों से क कहता हूँ, आप कॉलिगेट क्यों करते हैं, तो कहते हैं, इसमें जहाग बहुत बनता है, तो जहाग तो शेविंग क्रीम में भी बनता है, शेविंग क्रीम क्यों नहीं रख़ते हैं, अब मैं असली बात बताता हूँ, जिस वस्तू से शेविंग क्रीम में और वाशिंग पाउडर में जाग बनता है वही वस्तू टूथपेस्ट में मिलाई जाती है उसको कहते हैं सोडियम लॉरेल सलफेट और ये ऐसा खतरना केमिकल है जो कैंसर कर देता है अब मैं आपको एक सच्चा ही बताता हूं अमेरिका देश में यूरोप के देशों में टूथपेस्ट ज करने से कैंसर होता है अंग्रेजी में लिखते हैं it is cancerous carcinogenic और अमेरिका यूरोप के टूथपेस्ट पे क्या क्या लिखते हैं अंग्रेजी में लिखते हैं please keep out this toothpaste from the reach of the children below six years माने छे साल से छोटे बच्चे को ये टूथपेस्ट कभी मत कराना क्योंकि बच्चे उसे चाट लेते हैं वो cancer से मर सकते हैं फिर अमेरिका और यूरोप के टूथपेस्ट पे लिखते हैं in case of accidental ingestion please contact immediately poison control center माने गलती से पेस्ट अगर कर लिया बच्चे ने तो hospital लेके जाना उसको जहर है क्या जहर है उसमें एक chemical जिसका नाम है sodium laurel sulfate ये chemical एक बूंद अगर आपकी जीप पर गिरा दें तो जीप पर ही cancer हो जाता है मत करो आप ये बेकार है तो दात कैसे साफ करें दातून से दातून है ना पिपरिया में तो बहुत है मैं अभी रास्ते में आया इतने नीम के पेड़ है कि दातून ही दातून है यहां तो आपको तो कोई कमी नहीं तो दातून करो दातून ना मिले तो दंतमंजन करो दंतम करना फोगट वाला दंतमंजन घर में रसोई है वहां पे हल्दी है ले लो थोड़ी सी हल्दी और सर्सों का तेल है वो भी डाल दो उसमें और थोड़ा सा नमक तीनों को मिलाओ दाथ पे गिसो सबसे अच्छा दंतमंजन और एक दूसरा बताता हूं गाय है गाय उसका गोबर है गोबर को जला दो कैसे जलेगा पहले सुखाओ उसको छोटे कंडे बनाओ फिर जला दो तो राख निकलेगी उस राख में थोड़ा नमक मिलाओ थोड़ी फिटकरी मिलाओ और उसको दांत पर गिसो उससे अच्छा दं संत्वंजन दुनिया में नहीं और एक तरीका बताता हूं नीबू है ना नीबू हम सब्जी में निचोड़ते हैं अब छिलका बच गया इसको फेकना नहीं छिलके को उलट दो अंदर का हिस्सा बाहर निकाल दो उस पे नमक रिकड़के ऐसे से दांतों पे गिसो दांत एक पेड़ देखा उसका पत्ता तोड़ लो आम के पेड़के पत्ते को चबाओ थोड़ी दे चबाने के बाद वो चटनी जैसा होगा लुग दी बनेगी उसको दातों पर रगड़ दो दात एकदम किट किट करने लगते हैं एकदम साफ यह सब फोकट का इलाज है है कि नहीं और नहीं तो कोई खरीदना है तो दंतमंजन खरीद लो बजार में बहुत मिलते हैं लाल दंतमंजन, काला दंतमंजन वी को बजर जन्ती